परमु सतकार योग गुरु प्यारे गुरु स्वारे खालसा जे आओ गुरु फते दी साज करिये गज क्या खो वाहे गुरुची का खालसा वाहे गुरुची के फते जिस तरह आप जी नूँ पता है के गुरु गुरंत सहमा राजी दी चल रही संपूरन विचारां दी लड़ी देता है तो आसी चपजी सहब दी बानी दे बारे विचार चर्चा कर रहे हां पिशली वीडियो दे अंदर वक्ष वक्ष विद्वाना दे वलो जो कोज जबजी सहब दे बाबत लिख्या गया ओदे बाबत आप जी नल गालबात कीती सी आज जसी जपजी सहब दे अंदर जो सेख तरमदा मुडला सिदांत है जे सुनू बोहतांत लुकाई दे अंदरों मूल मंतर क्या जान्दा है ओदे बाबत गलबत करनी है जपजी सहब दी बानी दे प्रती विद्वाना दी राए है के गुरु ग्रंथ साहिब महराज दी स्मुची बानी जपजी सहब दी व्याक्या है जपजी सहब दी बानी दा सेंटर आइडिया केंदरी पाव अंतरी पाव मूल मंतर दे अंदर दर्ज है मूल मंतर जेसनु सिख तरमदा मुडला सदानतवी क्या जान दे एशदे बाबत सिख समाज दे अंदर दो विचार पाई जान दे हन एक विचार एक ओंकार तो लेके गुर पर साधिता कमूल मंतर मन दाए दूसरा विचार जीदे विच डेरेदार निर्मले ते ओदासी सादू तक साल ते ओदे नल सबंद रखन वाले जेडे बहतांत लोक ने ओ एक ओंकार तो लेके नान को हुशी पी साचता कमूल मंतर मन दे हन सा संगत पर असी तानु गुरू गरंस सह महराज जीदे विच जो सुरूप सानु मूल मंतर दा मिलदा है असी ओदे बाबत गाले करनी है चार सुरूप मूल मंतर दे गुरू गरंस सह महराज विचाई ने कुल पांच सो सताथ वार शोटे ते वड़े रूप दे अंदर मूल मंतर तानु गुरू गरंस सह महराज विच आया है हुन ते आंदे नाल तुसी ए सोनना ता जो पता लगे भी केड़ा केड़ा रूप मूल मंतर दा किन्नी वार तानु गुरू गरंस सह महराज विचाई सब तो पहला वड़ा रूप है जिदे विच एको अंकार सत नाम करता पुरुख नेरपव नेरवैर अकाल मूरत अजुनी सैपंग गुर परसाद एह सब तो वड़ा रूप सिख तरमदे मुडले सदात दा मूल मंतर दा चेड़ा कोल तेती वार गुरू गरंस सह महराज विचाई जदों किसे राग दी शुरू आद हुंदी है किसे वार किसे पगत सहबान दी बानी शुरू हुंदी है ओदे अरांब दे विच ए रूप सानु वेखन वास्ते मिलदा है कोल तेती वार ए सानु गुरू गरंस है महराज दे विच आया हुया मिलदा है दूसरा रूप है एक ओवंकार सत नाम करता पुरुख गुर परसाध ए जड़स रूप है ए नौवार गुरू गरंस है महराज विच आया हुया तीसरा रूप एक ओवंकार सत नाम गुर परसाध ए दो वार सारे गुरू गरंस है महराज दे विच सानु पढ़न दे वास्ते मिलदा है चौथा रूप है जड़स सब तो जादी वार गुरू गरंस है महराज विच आया है सब तो शोटा रूप एक ओवंकार सत गुर परसाध पांज सो तेई वार ए गुरू गरंस है महराज दे विच सानु देखन विच मिलदा है हुन कुल पांसो सताथ वार वखवख रूपां दे अंदर सिख तरमदा मुडला सदांत मूल मंतर सानु पढ़न दे वास्ते मिलदा है हुन जेड़ी चीज गुरू से महराज ने बार बार लिखी असी उस चीज तो कि में मुनकर हो जाई है दूसरी गल एस सिद कर दी है के मूल मंतर एको अंकार तो गुर पर साथ तक है असी गुरू गरारा राज तो बार नी जामांगे जो हो महराज दी बानी दे अंदर शुरूप सानु पराप्त। हों दे ने यह सरांड़ा टांग सानु गुरू गरां से हमारा राज दी बानी विच्चु पतन वास्ते मिलदा है असी ओदे वेचे रिंदियां होयां इस गालनों कलीर करन्दा जतन करांगे तुसी सा संगत जी खुद डिसाइड करना जेडे संगत ने खुद सैज पाठ कीता है उन्हानु पता हुएगा जिन्ना ने गुरुगरंस हमाराज दे अजे तक रम्ब तो लेके अंत तक दर्शन ने कीते ओवी गुरुगरंस हमाराज दे ताब्या बैठके इस गाल दे खुद कलियल्टी कर सकते हन ते गल सही है जंगलत है जदों में महराज कोई शवद दी तोक लेख दे हन ते ओ तोक दी समापती दे उते महराज दो डंडियां पहुंदे ने आम पंजाबी दे अंदर एक डंडी पाई जन दी है पर महराज ने बानी दे दर दो डंडियां पाई याने लिखन दा टांग है जदों में कोई तोक खतम हो जन दी है समापत हो जन दी है ते ओथे दो डंडियां दखाई दें दियाने आज जी वीडियो सुन्तों बाद तुसी गुरु गरांसे हमारादा सुरूप परकाश करके दिखना एक को उंकार तो लेके गुर पर साथ तक जेडी गाल महराज कैनी चौंदे ने गुर पर साथ ते जाके समापतों गई ओदे अगले पासे दो डंडियां ने अगली गाल महराज ने स्टार्ड किती फिर दो डंडियां पाई या दो डंड़ियां दे विचकार जाप लिखिया ते जाप तो बाद फिर डंड़ियां पाई यह तेन जड़ियां डंड़ियां ने एक गाल कलियर कर दियां ने भी गुर पर साध तक जड़ी गाल महराज कैनी चौंदे ने ओ डंड़ियां पाके महराज ने समाप्त कर देती अगली गाल शुरू किती फीर दंडी आ पांके महराजनी समाप्त कर देती जाप जेड़ा है maybe गूर प्रसाध नाल मूल मंत रनाल कोई सबंदनी जाप बाणी दा नाम है जापदे कई अर्थ निकलने जापदा मतल जपना मी हुंदा है जापदा मतल सिमरना मी हुंदा है जापदा मतलब चेते करना जाद करना मी हुंदा है जापबानी दा नाम है एस्तु अगले पासे आद सच जगाद सचáriय पीऑत नानको होसी पीऑ सच एपेला अजप बानी जडा सुखमनी सभदी बानी विकटे कलीर भी हो जाना आद सच जगाद सच है पे सच नानको हुसी पे ही सच ए QUEल कलियर हो जानदी एभी एज़ा स्लोक है पाइला है ते गुरु नान के सह महराज चिदा ही लिखिया होये दूसरा स्लोक है पमन गुरु पानी पिता माता तर्त महात एदे ने कले र महा राज ने स्लोक लिखिया हुए है एस एही स्लोक सानु गुरू अंगर साहिब महाराज जीदा वी प्रापत हुंदा है जीदे विच एक शब्द दा बदला महाराज ने कीते नानक ते मुख उजले केती शुटी नाल ए रूप गुरू नानक सहिब महाराज ने लिखिया है नानक ते मुख उजले होर केती शुटी नाल ए गुरू अंगर देव महाराज जीदा लिखिया हुए स्लोक सानु गुरू ग्रंस है महाराज वीच प्रापत हुंदा है सो सा संगत सानु बेलकुल शपस्ट हो जाना चाहिदा है कलीयर हो जाना चाहिदा है बानी दे प्रती किसे तरहना भी पले खासा डे मानविच नहीं रहना चाहिदा जाप बाणी दी पहली पॉड़ी जाड़ी ये उ सुचतौ चून शुरू हों धी है अखीर ली पॉड़ी जात पहाराती जुस उने आरहे है 88 पॉड़ीया ने जाप बाणी दिया एक नंबर आंग तो लहके 8 नंबर आंग तक एक जाप बाणी जेड़ी है एक गुरु गरंस है महाराजदे वेच लिखी हुई है इस जप बानी दे अंदर महाराज ने कई सवाल सड़ी चोली वेच पाए पर पहला जड़ा सवाल है वो की है कोदा की उत्तर सचे पाथ्षा महाराज ने सानु देता होर केड़े केड़े सवाल महाराज ने जप बानी द देंदा जतन कीता है जां साड़े मंद देंदर शंकाई रहें देटा इना सारी यह गल्लांदे बापत से अगले वीडियो देंदर जानांगे पुल्ला चुका देखें माझे वाहिकुर्ची का खलसा वाहिकुर्ची की फत्य